Hello my dear students, welcome to you once again in this channel and in this video we will understand the very important topic of chapter number 3, the farmer domestication of animals. Students, this video में हम समझने वाले हैं कि जो animals हैं वो domesticate कैसे हुए मतलब की वो किस तरह से लोग इंसानों के साथ रहना उन्होंने शुरू किया. किस ने animals ने, like जो हमारे cow हैं, हमारे buffalo हैं, तो इस तरह के ये animals हैं वो किस तरह से भरों में रहना उन्होंने शुरू किया, आईए समझते हैं. Indian history के Neolithic period में देखने को मिलता है कि जब से जो early human है वो farmer बना, तो farming के बात से ही उसने animal का यूज़ करना शुरू कर दिया. मतलब कि देखने में आता है कि जहाँ-जहाँ farming हुई थी, वहाँ पर animals के ऐसे bones हों या पर कह सकते हैं कि animal के ऐसे संकेत मिले, indications मिले, जिन से पता लगता है कि जो animals हैं, वो किसानों के दवारा उनका use होता था या जो farmers थे, वो animal का use करते थे farming करने में. The animals domesticated by Neolithic people include cows, sheep, goats, pigs and dogs. तो जो Neolithic period में उस time का early human था, वो cow का use करता था, sheep थे, sheep भी घरों में रहा करती थी, goats को पाला जाता था, pigs, dogs इस तरह के, ये animals domesticate हुए थे. देखिए, indications की बात करें, तो बोर्ज हो में जो कुछ find out किये हैं, वहाँ पर पता लगता है, वहाँ पर कुछ dwelling pits मिले थे, जो की रहने के लिए गड़े खोदे जाते थे, early human के द्वारा. और इन pits को उस टाइम का जो इनसान था, वो रहने के लिए उस shelter की तरह use करता था, और अपने साथ साथ कुछ जानवरों को भी वो साथ में रखता था. अब जब वहाँ पर ये खुदाई हुई और जब इन dwelling pits को find out किया गया, तो ये अंदाजा लगाया गया कि कही ना कही जो bones वहाँ पर मिले थे, वो animals के थे. और animals में जब और research की तो पता लगा कि या तो वो dogs के थे, cow के थे, या फिर वो sheeps या goats के थे. तो इनसे ये पता लगता है कि उस time का जो early human था, वो अपने साथ साथ animals को भी रखता था, तो कहीं न कहीं वो उसके use में आते थे. बात करें dogs की, तो dogs का देखने में ये आता है कि जो dog थे, वो human को help करते थे, while hunting, शिकार करते समय उनको use होता था, dogs का, dogs साथ में जाते थे human के, और थोड़ी देर बाद जब थोड़ा सा और progress की, तो animals like dog या animals like horse या donkey इन animal का use किया गया communication के लिए, transportation के लिए इनका use किया जाता था, इन पर वो सामान लाद कर ले जाते थे उस समय पर.